दोस्तों, दो दिन पहले देश के कानून मंत्री किरण रिजिजू के लिए कहा गया कि उन्हें धौंस जमाना शोभा नहीं देता। अब कानून मंत्री किरण रिजिजू को कहा गया है कि आपके बयान Supreme Court पर हमले जैसे प्रतीत होते हैं। दो से तीन दिन हुए हैं दोस्तों, और दो से तीन दिन के भीतर भीतर किरण रिजिजू को लेकर ये जो जो कहा जा रहा है, ये कौन कह रहा है? क्या इनको भी देश विरोधी बताने का सिलसिला तो नहीं शुरू होने वाला? अब ये सिलसिला शुरू होगा या फिर नहीं, ये सवाल का जवाब तो समय के गर्भ में है, ये तो पता चल ही जाएगा। मगर उससे पहले आपको बताएँगे कि किरण रिजिजू के खिलाफ अब किन अफसरों ने आवाज उठाई है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. देश के केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में एक बयान दिया था दोस्तों, जिस पर चर्चा कम नहीं हो रही है, जिस पर विवाद छिड़ना जो है वो कम नहीं हो रहा है। एक बार फिर से बवाल हो गया है। बयान क्या था वो सुनिए। बयान था कि कुछ रिटायर्ड जज करीब एंटी इंडिया ग्रुप का हिस्सा बन गए हैं, ये कहा था किरण रिजिजू ने। इन्होंने आगे कहा था कि ये लोग कोशिश करते हैं कि भारतीय न्यायपालिका विपक्ष की भूमिका निभाए, देश के खिलाफ इस तरह के काम करने वालों को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब इस बयान के तूल पकड़ने पर क्या हुआ है दोस्तों वो सुनिए। हुआ यह है कि तकरीबन 90 रिटायर्ड अफसरों ने कानून मंत्री किरण रिजिजू को खुला खत यानी ओपन लेटर लिखा है। ये रिटायर्ड अफसर आ, सिविल सर्वेंट्स रह चुके हैं। इन ब्यूरोक्रेट्स ने कानून मंत्री के बयान का विरोध करते हुए इस खत में लिखा है कि कानून मंत्री ने कई मौकों पर जजों की नियुक्ति के कॉलेजियम सिस्टम और न्यायिक स्वतंत्रता पर ऐसे बयान दिए जो Supreme Court पर हमला लगते हैं। जजों की नियुक्ति, न्यायिक स्वतंत्रता और Supreme Court पर दिए गए बयानों की हम निंदा करते हैं और न्यायिक स्वतंत्रता स्वतंत्रता से समझौता नहीं किया जा सकता है। यानी अब किरण रिजिजू के खिलाफ विरोध के सुर लगातार तेज होते चले जा रहे हैं दोस्तों, जो कि साफ सीधे तौर पर अब नजर आ रहा है, इस खबर के जरिए समझा जा सकता है। अब हमने शुरुआत में ऐसा क्यों कहा कि कहीं विरोध की आवाज बुलंद करने वालों को भी तो देश विरोधी नहीं कह दिया जाएगा? आखिर ये सवाल हमने क्यों उठाया दोस्तों? ये सवाल क्यों उठाया उसके लिए आपको किरण रिजिजू साहब का पूरा बयान पढ़ना होगा, समझना होगा। शुरुआत में मैंने उनका जो बयान बताया है वो आधा बयान है। उस बयान में आगे उन्होंने ये भी कहा था कि देश के बाहर और भीतर भारत विरोधी ताकतें एक ही भाषा का इस्तेमाल करती हैं कि लोकतंत्र खतरे में है, इंडिया में ह्यूमन राइट्स का अस्तित्व नहीं है। एंटी इंडिया ग्रुप जो कहता है वही भाषा राहुल गांधी भी इस्तेमाल करते हैं, इससे भारत की छवि खराब होती है।
मतलब जो ये कहेगा कि देश का लोकतंत्र खतरे में है, वो एंटी इंडिया ग्रुप का हिस्सा हो जाएगा। क्या ये सच है? क्या ये कहना चाह रहे थे किरण रिजिजू जी? ये पूछ रहे हैं दोस्तों हम, क्योंकि विरोध सिर्फ़ 90 रिटायर्ड जजों ने तो नहीं किया है, उनके अलावा इससे पहले दो दिन पहले, जी हाँ महज दो दिन पहले 350 यानी साढ़े तीन सौ से ज़्यादा Supreme Court और हाई कोर्ट के वकील उनके ऐसे तमाम बयानों के खिलाफ आवाज़ उठा चुके हैं। किरण रिजिजू के तमाम बयानों के खिलाफ आवाज़ उठा चुके हैं। वो खबर भी इस वक्त आपके स्क्रीन पर है। दैनिक भास्कर की एक खबर कहती है कि Supreme Court और हाई कोर्ट के 350 से ज़्यादा वकीलों ने कानून मंत्री किरण रिजिजू के विवादित बयान की निंदा की है। रिजिजू ने इंडिया टुडे के कॉन्क्लेव में रिटायर्ड जजों को लेकर एक टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था कि कुछ रिटायर्ड जज एंटी इंडिया ग्रुप का हिस्सा बन गए हैं। रिजिजू के इस बयान पर वकीलों के ग्रुप ने एक स्टेटमेंट जारी किया। उन्होंने कहा कि एक मंत्री को धौंस जमाना और धमकाना शोभा नहीं देता। सरकार की आलोचना करना ना तो राष्ट्र के खिलाफ होता है, ना ही देशद्रोही गतिविधि है। वकीलों का कहना है कि रिटायर्ड जजों को धमकी देकर कानून मंत्री लोगों को मैसेज दे रहे हैं कि विरोध के किसी भी स्वर को बख्शा नहीं जाएगा। वकीलों ने ज़ोर देकर यह भी कहा कि सरकार के आलोचक हर तरह से उतने ही देशभक्त हैं जितने सरकार में पदस्थ लोग हैं। केंद्र सरकार चाहती है कि जजों की नियुक्ति में उसका भी हस्तक्षेप हो, लेकिन कॉलेजियम में ऐसा कोई नियम ही नहीं है। तो Supreme Court और हाई कोर्ट के वकील ही किरण रिजिजू किरण रिजिजू के खिलाफ इस वक्त हो गए हैं, ऐसा लग रहा है दोस्तों। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि बीते दिनों न्यायपालिका और सरकार के बीच जो तनातनी चल रही है, वो तनातनी क्या और ज़्यादा बढ़ने वाली है? क्योंकि दो महीने पहले कुछ ऐसा ही प्रकरण सामने आ चुका है। अगर आपके दिमाग में वो वो प्रकरण ना हुआ हो और वो निकल गया हो तो हम आपको वो याद दिलाना चाहेंगे। दो महीने पहले दैनिक भास्कर ने ही छापा था कि बॉम्बे लॉयर्स एसोसिएशन ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू के खिलाफ बॉम्बे हाईकोर्ट में पीआईएल दाखिल की थी। याचिका में दावा किया गया था कि धनखड़ यानी जगदीप धनखड़ साहब जो कि उपराष्ट्रपति हैं हमारे देश के, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और कानून मंत्री किरण रिजिजू ने Supreme Court की प्रतिष्ठा को कम किया है। ऐसे में दोनों को उनके आधिकारिक कर्तव्यों का निर्वहन करने से रोका जाए। याचिका में मांग किया गया था कि कोर्ट यह भी घोषित करे कि दोनों के बयानों में भारत के संविधान के प्रति अविश्वास दिखता है, जिसके चलते वो संवैधानिक पदों पर रहने के योग्य बिल्कुल भी नहीं है। बॉम्बे लॉयर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष अहमद आबिदी की ओर से ये याचिका कोर्ट में दाखिल की गई। तो दो महीने पहले मामला बॉम्बे हाईकोर्ट तक पहुँच चुका था। उसके बाद साढ़े तीन सौ से ज़्यादा वकील, वरिष्ठ वकील किरण रिजिजू के बयानों की निंदा करते हैं और अब बाकायदा ओपन लेटर लिख दिया गया है, वो भी सीधा कानून मंत्री को ही।
इसे तनातनी बढ़ने का सिलसिला न कहा जाए तो क्या कहा जाए। कॉलेजियम को लेकर अब भी सरकार का रवैया Supreme Court के निर्देश के बिल्कुल विपरीत नजर आता है दोस्तों। कॉलेजियम द्वारा सुझाए गए नाम को अब तक भी सरकार की तरफ से मंजूरी नहीं दी गई है, ऐसी भी खबरें आ चुकी है। ऐसे में क्या कॉलेजियम पर छिड़ी इस रार में न्यायपालिका का रुख सरकार के प्रति और ज्यादा सख्त होने वाला है और ज्यादा तगड़ा होने वाला है, ये सवाल है। इस सवाल के जवाब का इंतजार हर कोई कर रहा है। साथ ही नब्बे रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स ने जो खत लिखा है उस पर किरेन रिजिजू की क्या प्रतिक्रिया सामने आएगी, ये भी देखना होगा दोस्तों। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।